Welcome to my YouTube channel. मैं सुनीता गोयल Cook With love में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको singhade ka Aata बनाना बताऊंगी घर में। ये बहुत ही इजी तरीके से बन जाता है और बहुत ही शुद्ध होता है घर का आटा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमने सिंघाड़ों को ले लेना है। जितने singhade ka Aata बनाना है उतने सिंघाड़े ले लेने हैं। ये सिंघाड़े इस तरह के होते हैं, थोड़े से ब्राउन शेड पर। आप ये टेंशन ना लें कि बाज़ार में एकदम वाइट आटा मिलता है और ये इस तरह के दिख रहे हैं। और जब इसका आटा बनाएंगे ना तो बिल्कुल बाज़ार जैसा ही बनेगा। तो यहाँ सिंघाड़ों को मैंने दो से तीन बार पानी में धोने के बाद सुखा लिया था और इस तरह से कोई भी एक खल्लड़ ले लेंगे, सभी के घरों में होता है, तो इसको हम अब तोड़ लेंगे। मोटा मोटा इनको हमें कूट लेना है। सिंघाड़े बहुत ही हल्के होते हैं, बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, बहुत ही इजी तरीके से ये टूट भी जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा बारीक और बहुत ज़्यादा मोटा हमें नहीं करना है। ये देखिए बिल्कुल इजी तरीके से ये टूट जा रहे हैं। तो जितने भी सिंघाड़े का हमें आटा बनाना है उतने सिंघाड़ों को हमें इसी इमाम दस्ते में डाल के कूट लेना है। और अगर ये नहीं है किसी के पास तो कोई भी आप भारी तले की लोहे की कढ़ाई ले लें और उसमें जैसे लोढ़ा होता है जिसे हम चटनी वगैरह बनाते हैं उससे भी आप कूट सकते हैं। तो इस तरह से हमने कूट लेना है। सारे सिंघाड़ों को कूट लिया है, इस तरह से निकाल लिया है। अगर आपको लगे कि ये थोड़ा इसमें मॉइस्चर है तो आप इसको दोबारा भी सुखा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि खड़े सिंघाड़े को ही सुखाया जाएगा। अब हम इसको एक मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और एक इसका एकदम से फाइन पाउडर बना के तैयार करेंगे। ये बहुत ही सॉफ्ट होता है, ये बहुत ही इजी तरीके से पिस भी जाएगा। मिक्सी पे भी ये ज़्यादा प्रेशर नहीं डालता है, बहुत ही सॉफ्ट होता है ये। और अब हम इसको पूरा नहीं भरेंगे, आधा ही रखेंगे, क्योंकि जब ये पीस लेंगे तो ये थोड़ा इसकी क्वांटिटी बढ़ेगी। तो अब हमने इसको पीस लिया है। ये देखिए कितने अच्छी तरीके से वो कितना फाइन पाउडर बन के तैयार हो गया है। अब हम इसको छान लेते हैं। इसी तरह से आप अगला बैच भी पीस सकते हैं। अब हम छलनी ले लेंगे। आप आटा छानने वाली छलनी भी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप इसी तरह की छलनी लें। छलनी कोई भी हो, हम छलनी से अपने आटे को छान लेते हैं। और ये देखिए इसका जो मटेरियल बचा है इसको हम दूसरे बैच में डाल देंगे और उसको भी पीस लेंगे अच्छे से। तो ये देखिए कितना शुद्ध हमारा singhade ka Aata बनके तैयार हो गया है। आप व्रत में खाइए या फिर वैसे ही खाइए, पूड़ी बनाइए सिंघाड़े के आटे की व्रत में, या फिर हलवा बनाइए या बर्फ़ी बनाइए, जो आपकी मर्जी हो व्रत में आप बना के खा सकते हैं, नॉर्मली आप खा सकते हैं। और इसको स्टोर करके भी रखा जा सकता है। अगर आपको साल भर के लिए रखना है इसको स्टोर करके तो इसको हल्का सा कढ़ाई में डाल के भून लें ताकि ये बिल्कुल भी ख़राब होने के इसके चांस ना हो, क्योंकि ये जल्दी ख़राब भी हो जाता है, इसमें कीड़े पड़ जाते हैं।
तो ट्राई ज़रूर करिए मेरे तरीके से। रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।